हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अहोई अष्टमी का व्रत रखा जाता है और इस व्रत को सभी माताएं अपनी संतान से, चाहे वो बेटा हो या बेटी हो, उनके अच्छे स्वास्थ्य, उनकी दीर्घायु के लिए रखती हैं। इस व्रत को निराहार और निर्जल रखा जाता है। जिस तरह से करवा चौथ का व्रत पति की लंबी आयु, उनके सुखद भविष्य की कामना के लिए रखा जाता है, निराहार और निर्जल रहकर रात को चंद्र देवता की पूजा और दर्शन करके चंद्र देवता को अर्घ देकर व्रत खोला जाता है, ठीक वैसे ही अहोई अष्टमी का व्रत भी निर्जल और निराहार रहकर बच्चों की लंबी आयु की कामना से, उनके सुखद भविष्य की कामना से, उनके अच्छे स्वास्थ्य की कामना से रखा जाता है। इस व्रत में दिन भर निराहार और निर्जल रहकर शाम के समय, प्रदोष काल के समय पूजा करके तारों की छांव में तारों को अर्घ देकर भोजन कर लिया जाता है, यानी कि व्रत खोल लिया जाता है। हालांकि कुछ जगह पर रात को चंद्र दर्शन करके भी इस व्रत को खोला जाता है। ऐसे में जो भी महिलाएं चंद्र दर्शन करके इस व्रत को खोलती हैं, उनके लिए ये व्रत थोड़ा कठिन हो सकता है, क्योंकि इस रात को जो चंद्रोदय है वो बहुत देर से होता है। आज के इस वीडियो में आप जानेंगे साल 2022 में अहोई अष्टमी व्रत की तिथि, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के साथ साथ अहोई अष्टमी की कथा के बारे में। सबसे पहले तो आप सभी को अहोई अष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। अहोई माता सदा आप और आपकी संतान की रक्षा करें। आप सभी के संतानों को सद्बुद्धि, दीर्घायु और अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करें। साल 2022 में 17 अक्टूबर सोमवार को अहोई अष्टमी है और इसी दिन व्रत भी रखा जाएगा। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 17 अक्टूबर सोमवार को सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 18 अक्टूबर मंगलवार की सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट पर। सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर अट्ठाईस मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम पाँच बजकर छप्पन मिनट पर। और आपको ध्यान रखना है कि राहुकाल का समय इस दिन सुबह साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक रहने वाला है। तो आप जो पूजा है वो सुबह साढ़े आठ बजे से पहले पहले सुबह की कर लीजिएगा। राहुकाल के समय में कोई भी शुभ कार्य करने से बचना चाहिए। यहाँ तक कि इस जो राहुकाल का समय है उसमें किसी तरह का दान देने से, किसी तरह की खरीदारी करने से भी बचना चाहिए, क्योंकि इस समय किए गए शुभ कार्य का अशुभ फल ही प्राप्त होता है और इस समय किए गए दान का पुण्य भी राहु और केतु ग्रह को चला जाता है। जो भी महिलाएं इस दिन तारे देखकर अपना व्रत खोलती हैं वो शाम छह बजकर छत्तीस मिनट पर तारों को अर्घ दे सकती हैं। इसके अलावा आप किसी भी समय इस समय के बाद से पूजा करके अपना उपवास खोल सकते हैं। जो महिलाएं रात को चंद्र देवता की पूजा करके चंद्र देवता को अर्घ देकर ही अपना उपवास खोलती हैं, वो रात ग्यारह बजकर चौबीस मिनट के बाद से कभी भी बारह बजे से पहले पहले अपना उपवास खोल सकती हैं।
अब जानिए इस दिन रहने वाले शुभ मुहूर्तों के बारे में। तो अहोई अष्टमी के दिन ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह चार बजकर पैंतालीस मिनट से पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक। कहते हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में उठकर की गई पूजा भगवान जल्दी स्वीकार कर लेते हैं। अभिजीत मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक। अमृत काल का समय रहेगा दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट से शाम चार बजकर उन्नीस मिनट तक। गोधूली बेला का समय रहेगा शाम साढ़े पाँच बजे से छह बजकर दो मिनट तक। गोधूली बेला में दीपदान करना शुभ माना जाता है। गौशाला के आसपास या फिर गऊ को हरा चारा खिलाने के लिए ये समय उत्तम रहेगा। विजय मुहूर्त रहेगा दोपहर दो बजकर एक मिनट से दो बजकर छियालीस मिनट तक। अहोई अष्टमी का व्रत न केवल माताएं रखती हैं, बल्कि जो भी निसंतान दंपति हैं, जो भी निसंतान महिलाएं हैं, वो भी संतान प्राप्ति की कामना से इस व्रत को रख सकती हैं। ऐसी महिलाएं जिनका बार बार गर्भपात हो जाता हो, संतान होने में कोई परेशानी आ रही हो, तो उन्हें सच्चे मन से अहोई माता की पूजा करके इस व्रत को संकल्प के साथ उठाना चाहिए, यानी कि संकल्प के साथ रखना चाहिए। ऐसा करने से अहोई माता की कृपा से सुंदर और स्वस्थ और भाग्यशाली संतान की प्राप्ति होती है। इस दिन शाम की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा शाम पाँच बजकर पचास मिनट से सात बजकर पाँच मिनट तक, जिस समय आप अहोई माता की पूजा करके व्रत की कथा पढ़ या सुन सकती हैं। उसके बाद आप तारों की छांव में तारों को अर्घ देकर भोजन भी कर सकते हैं। अगर हो सके तो खुले आसमान में तारों के नीचे बैठकर ही इस दिन भोजन करना चाहिए। पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में एक साहूकार था जिसके सात बेटे और सात बहुएं थीं। इस साहूकार की एक बेटी भी थी जो दिवाली के अवसर पर ससुराल से मायके आई हुई थी। दिवाली पर घर को लीपने के लिए सातों बहुएं मिट्टी लाने जंगल में गईं तो ननद भी उनके साथ जंगल की ओर चल पड़ी। साहूकार की बेटी जहां से मिट्टी खोद रही थी उसी स्थान पर स्याहू अर्थात साही अपने बच्चों के साथ रहा करती थी। मिट्टी खोदते हुए गलती से साहूकार की बेटी की खुरपी से स्याहू का एक बच्चा मर गया। स्याहू इस पर क्रोधित होकर कहने लगी, मैं तुम्हारी कोख बांधूंगी। स्याहू की ये बात सुनकर साहूकार की बेटी अपनी सातों भाभियों से एक एक कर विनती करने लगी कि वह उसके बदले अपनी कोख बंधवा ले। सबने तो मना कर दिया, लेकिन सबसे छोटी भाभी ननद के बदले अपनी कोख बंधवाने के लिए तैयार हो गई। इसके बाद छोटी भाभी के जो भी बच्चे थे वे सभी सात दिनों के बाद मर गए। सातों बच्चों की इस प्रकार मृत्यु होने के बाद उसने पंडितों को बुलवाकर इसका कारण पूछा। पंडित ने सुरही गाय की सेवा करने की उसे सलाह दी। सुरही गाय की सेवा करने से वह प्रसन्न हो गई और उसे स्याहू के पास ले गई। रास्ते में थक जाने पर दोनों आराम करने लगी।
अचानक साहूकार की छोटी बहू की नजर एक ओर गई। वह देखती है कि एक सांप गरुड़ पंखनी के बच्चों को डसने जा रहा है और वह उस सांप को मार देती है। इतने में गरुड़ पंखनी वहां आ गई और वहां खून बिखरा हुआ देखकर उसने समझा कि छोटी बहू ने उसके बच्चों को मार दिया है। इस पर वह छोटी बहू को चोंच से मारना शुरू कर देती है। छोटी बहू कहने लगी कि उसने तो उसके बच्चों की जान बचाई है। गरुड़ पंखनी ने सुना तो बहुत खुश हुई। तब उसने सुरही सहित उन्हें स्याऊ के पास पहुंचा दिया। स्याऊ छोटी बहू की सेवा से प्रसन्न होकर उसे सात पुत्र और सात बहुएं होने का आशीर्वाद देती है। स्याऊ के आशीर्वाद से छोटी बहू का घर पुत्र और पुत्र की वधुओं से हरा भरा हो गया। अहोई अष्टमी का एक अर्थ ये भी होता है कि अनहोनी को होनी बनाना, जैसा साहूकार की छोटी बहू ने कर दिखाया था। हे स्याऊ माता, जैसे साहूकार के बेटे की बहू को दिया वैसे ही सबको देना। अहोई अष्टमी की कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुंकारा भरने वाले को, पूरे परिवार को देना। ये थी अहोई अष्टमी की व्रत कथा। अब जानिए पूजा विधि के बारे में। इस दिन सभी महिलाएं अपने बच्चों की सलामती के लिए दिन भर उपवास रखती हैं, अहोई माता से प्रार्थना करती हैं और अपने बच्चों के लिए उनसे आशीर्वाद मांगती हैं। इस दिन माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ की पूजा भी की जाती है। साथ ही इस दिन संतान की दीर्घायु के लिए और संतान प्राप्ति के लिए भी महिलाएं अहोई अष्टमी का व्रत रखती हैं। ऐसी मान्यता है कि अगर अहोई अष्टमी के दिन कोई संतानहीन जोड़ा गोवर्धन पर्वत पर स्थित राधा कुंड और कृष्णा कुंड में स्नान कर ले तो अवश्य ही उन्हें संतान प्राप्ति का आशीर्वाद मिल जाता है। इस दिन सभी व्रती महिलाओं को सुबह जल्दी उठकर स्नान करके साफ वस्त्र धारण करने चाहिए। फिर दीवार पर अहोई माता की तस्वीर बनानी चाहिए या आप बाजार से भी ला सकते हैं। फिर हाथ में जल और पुष्प लेकर व्रत रखने का संकल्प इस प्रकार लेना चाहिए कि आज मैं अहोई माता का व्रत रख रही हूँ। अहोई माता, मेरी संतान को लंबी उम्र, स्वस्थ और सदा सुखी रखना। फिर संकल्पित जल और पुष्प को माता के चरणों में अर्पित कर देना चाहिए। अहोई माता की तस्वीर या जो भी कैलेंडर आपके पास है, जो व्रत की कथा की किताब आपके पास है, उसे एक चौकी पर रखकर स्थापित करना चाहिए। पूजा करने के लिए गेरू से दीवार पर आप अहोई माता का चित्र भी बना सकते हैं। साथ ही आज के दिन स्याहू अर्थात सेही और उनके सात पुत्रों का चिन्ह भी बनाया जाता है और शाम को इन चित्रों की पूजा की जाती है। अहोई पूजा में एक विधान ये भी है कि इस दिन चांदी की अहोई बनाई जाती है जिसे सेहू या स्याऊ कहते हैं। ये एक माला होती है जिसकी शाम को पूजा की जाती है। पूजा रोली चावल दूध भात से की जाती है। पूजा करने के बाद इस माला को गले में धारण कर लिया जाता है। पूजा आप चाहे जिस विधि से करें, आपके यहाँ जैसी भी परंपरा हो, लेकिन दोनों में ही आपको पूजा के लिए एक एक कलश जल भरकर रखना होता है। पूजा करने के बाद अहोई माता की कथा पढ़ी या सुनी जाती है। कथा सुनते समय अपने हाथ में चावल के या गेहूं के सात दाने रखे जाते हैं। कथा समाप्ति के बाद जो भी आपने गेहूं के या अक्षत के दाने अपनी पल्लू में बांधे हुए हैं, उन्हें आप रात को, चाहे आप तारों की छांव में पूजा करती हो तो तारों को अर्घ दिया जाता है, जल के लोटे में आप उसे डाल लीजिएगा। जो लोग चंद्रमा को अर्घ देकर इस दिन अपना व्रत खोलते हैं, वो इन गेहूं या अक्षत को चंद्र देवता को दिए जाने वाले लोटे में डालकर फिर अर्घ देकर उसके बाद अपना व्रत खोल सकते हैं। आज के दिन सासू माँ को बायना भी दिया जाता है। पूजा करने के बाद और व्रत खोलने से पहले सासू माँ के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया जाता है। यदि सासू माँ सुहागिन है तो उन्हें श्रृंगार की सामग्री सहित अन्न, वस्त्र, फल का दान दिया जाता है। उन्हें दक्षिणा उपहार रूप में दी जाती है। इसके साथ ही अगर सासू माँ सुहागिन नहीं है तो उन्हें सुहाग की सामग्री छोड़कर बाकी वस्त्र वगैरह, फल, मिठाई, दक्षिणा वगैरह उपहार में देनी चाहिए और उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। आज के दिन ध्यान रखना है कि आप अपने घर में कलह क्लेश की स्थिति ना होने दे, बच्चों को किसी तरह से डांटे फटकारे नहीं। जिन महिलाओं ने करवा चौथ का व्रत रखा था और जिनके यहाँ ऐसी परंपरा है कि उस दिन आपने जो मिट्टी के करवे का प्रयोग किया था, उसी करवे में आपको अहोई अष्टमी के दिन जल भरना होता है। जो सीके उस दिन यानी कि सरैया आपने पूजा में प्रयोग की थी, तो हो सकता है बहुत से लोगों के घर में अहोई अष्टमी के दिन तारों को या चंद्र देवता को अर्घ भी उनसे ही दिया जाता हो। अगर आपके यहाँ ऐसी मान्यता है तो आप उसका पालन जरूर करें। कई जगह पर करवा चौथ के दिन जो आपने एक कलश की स्थापना की होगी जिसमें जल भरकर रखा होगा, कुछ जगह पर अहोई अष्टमी के दिन उस जल का छिड़काव पूरे घर में किया जाता है और कुछ जगह पर अहोई अष्टमी के दिन दो कलश रखे जाते हैं, दोनों कलशों में पानी भरकर रखा जाता है। कहीं कहीं पर एक कलश में गेहूं भर दिए जाते हैं, दूसरे में जल भरकर रखा जाता है। और जिन घरों में दो कलशों में पानी भरकर रखा जाता है, जिनके यहाँ ऐसी परंपरा हो, तो उस एक कलश का जल तो आप तारों को अर्पित कर सकते हैं, चंद्र देवता को अर्पित कर सकते हैं, लेकिन जो दूसरा कलश होता है उसका जो जल होता है वो दिवाली के दिन पूरे घर में छिड़का जाता है। कहते हैं जल बहुत शुभ हो जाता है, बहुत पवित्र होता है। ऐसा करने से घर की जितनी भी नकारात्मक शक्तियां हैं वो दूर हो जाती हैं। घर की सुख समृद्धि को, घर के बच्चों को, परिवारजनों को किसी की नज़र नहीं लगती। अगर आपके यहाँ ऐसी मान्यता है तो आप भी ऐसा करें। इस दिन सासू माँ को जो बायना दिया जाता है उसमें आपको सबसे पहले तो अहोई माता को चौदह पूरी और आठ पुओं का भोग लगाना होता है। साथ में मीठे में आप खीर या हलवा बना सकते हैं। चावल की कटोरी रखनी होती है। मौसमी फल जैसे कि सिंघाड़ा या फिर खीरा वगैरह आप रख सकते हैं। हरे फल आज के दिन कोई ना कोई जरूर रखना चाहिए। आप चाहे सिंघाड़े रख लें, खीरे रख लें या आप आंवले का फल भी रख सकते हैं। और आपको पूजा करने के बाद सासू माँ को इन बायने में से जो पकवान वगैरह हैं वो देना चाहिए। यदि सासू माँ साथ में नहीं रहती हैं तो आप उनके लिए केवल वस्त्र वगैरह या जो भी दक्षिणा है वो रख सकते हैं, बाद में आप उनको दे सकते हैं। कुछ जगह पर अहोई अष्टमी का व्रत रखकर अगले दिन सुबह अहोई की जो माला आपने धारण की है वो उतार दी जाती है उतारने के बाद भी सासू माँ के पैर छुए जाते हैं, अहोई की पूजा की जाती है। कुछ जगह पर दिवाली के दिन इस माला को उतारा जाता है। तो आप जिस समय भी अहोई की माला अपने गले से उतारते हैं, उतारने के साथ ही अपने मंदिर में उसे विधि विधान से पूजा करके कोई भी मीठा प्रसाद जैसे कि आप खीर पूरी या फिर हलवा वगैरह या बताशे शक्कर से जो अहोई माला है उन्हें अर्पित करके फिर बाद में उसे प्रसाद रूप में अपने सभी परिवारजनों में बांट सकते हैं। और इसके बाद अपने मंदिर में उस माला को ध्यान से रखते हैं। कहते हैं कि हर साल आपको अहोई की माला में एक एक चांदी का दाना बढ़ाना होता है, जिसके जितने बच्चे हों, दो हों, तीन हो या एक हो, उस संख्या के अनुसार से आपको हर साल एक एक दाना बढ़ाना होता है। अगर संभव हो तो अहोई अष्टमी की पूजा करते समय अपने बच्चों को भी अपने पास बिठाना चाहिए और फिर जो भोग आपने अहोई माता को लगाया है उन्हें अपने बच्चों को खिलाना चाहिए। बच्चों को भी चाहिए कि अपनी माता के और अपने सभी बड़े बुजुर्गों के पैर छूकर आशीर्वाद लेना चाहिए। अब जानिए इस दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। जितनी भी व्रती महिलाएं हैं अहोई अष्टमी के दिन पांच ऐसे काम हैं जो करने से बचना चाहिए। पहला, खुदाई करने से बचना चाहिए। इस दिन आप मिट्टी से जुड़ा हुआ कोई भी कार्य ना करें, जैसे कि आप नए पौधे ना लगाएं, कोई पौधा ना उखाड़ें, क्योंकि कथा के अनुसार मिट्टी की खुदाई करते समय ही एक साहूकारनी से सेई के बच्चे की मृत्यु हो गई थी, जिस कारण उसका पूरा परिवार उजड़ गया था और अहोई माता सेई की पूजा करने के बाद ही फिर उसे संतान की प्राप्ति हुई थी। तो इस दिन आपको किसी तरह का खुदाई वाला, मिट्टी खोदने का, नए पौधे लगाने का, उखाड़ने का काम नहीं करना चाहिए। दूसरा, काले रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। किसी भी पूजा पाठ में काले रंग के वस्त्र पहनना वर्जित होता है। तीसरा है कि मिट्टी के करवे का इस्तेमाल आपको उसी का करना है जिसमें आपने करवा चौथ के दिन पूजा की है। उसी करवे में आपको आज के दिन जल भर कर रखना होता है। इसके अलावा जो भी सामग्री है वो आप नई इस्तेमाल कर सकते हैं। पूजा की अगर किताब आपके पास पुरानी है तो आप उसकी पूजा कर सकते हैं। अहोई माता का कैलेंडर या तस्वीर यदि आपके पास पिछले साल की है तो उनकी आप पूजा कर सकते हैं। पूजा में मुरझाए हुए फूल या फिर बासी हो चुके फल मिठाई का प्रयोग दोबारा से कभी नहीं करना चाहिए। चौथा, तामसिक भोजन इस दिन आपके घर में नहीं बनना चाहिए। अहोई अष्टमी का व्रत रखने वाली सभी महिलाओं को इस दिन ध्यान रखना है कि आपके घर में ना तो ऐसा भोजन, अशुद्ध भोजन जैसे कि लहसुन प्याज का या मांसाहार का ना तो बनना चाहिए, ना ही परिवार के किसी भी सदस्य को करना चाहिए। पांचवा, नुकीली या धारदार चीज़ों का प्रयोग इस दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। इस दिन कैंची, सुई जैसी जो भी चीज़ें हैं उनका उपयोग करने से बचना चाहिए। हालांकि चाकू वगैरह का प्रयोग तो इस दिन आप इसलिए कर सकते हैं क्योंकि आपको अपने घर में जो भी दैनिक कार्य हैं उनमें चाकू का प्रयोग करने की आवश्यकता होगी। ये थी अहोई अष्टमी व्रत की जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल पर आजकल हर दिन सुनाई जा रही कार्तिक मास महात्म्य की कथाएं भी।